जब मैं बड़ा हो रहा था तो Google और Facebook जैसी कंपनियों के बारे में सोचकर बहुत अच्छा लगता था। और मुझे याद है जब मैं कॉलेज में था और जो लोग Google या Facebook के लिए काम करते थे मैं उनका बहुत सम्मान करता था। यद्यपि मेरा मानना था कि ये ऐसी कंपनियां हैं जो अपने मुफ्त सेवाओं, ओपन सोर्स के समर्पण और अनगिनत चीज़ों के साथ आम आदमी के लिए लड़ रही हैं। बेशक अब आप उनके वास्तविक स्वभाव को भी जान गए हैं। मेरा मतलब है कि उन प्यारे विज्ञापनों को देखें जो Google डालता है, जहां यह एक युवा महिला को घर के लिए तरसते हुए दिखाता है। फिर एक बुढ़ी औरत घर का बना अचार बनाती है और उन्हें बेचती है, पर कभी ये एक युवक या अचार बेचने वाले बुजुर्ग को नहीं दिखाएंगे, क्योंकि ऐसे आपको सहानुभूति नहीं मिलती है ना। और क्या क्या वो नहीं दिखाते हैं, जैसे कि इन दोनों महिलाओं को निश्चित रूप से Android फ़ोन का उपयोग करना चाहिए और वे दोनों ऐसे ऐप्स का उपयोग कर रहे होंगे जो उनके स्थान, डेटा सब कुछ ट्रैक कर रहे होंगे। और महिलाओं को हमेशा व्यवसाय करने के लिए Google का ही इस्तेमाल करना चाहिए और यात्रा करने के लिए महिलाओं को सिर्फ Google का ही इस्तेमाल करना चाहिए और महिलाओं को एक दूसरे के लिए Google का उपयोग करना चाहिए ताकि Google उन्हें अपने पूरे जीवन के लिए Google कर सके। और ये Google की एक अद्भुत दुनिया है। हालांकि ये पूरी कहानी नहीं है। भारत में एकमात्र स्मार्टफोन जिसे औसत व्यक्ति खरीद सकता है वह एंड्रॉयड द्वारा संचालित है और Google ने जनादेश कर रखा है कि प्रत्येक Android फ़ोन में सभी Google ऐप्स होने चाहिए और इन ऐप्स को भी अनइंस्टॉल नहीं कर सकते। ना जीमेल को हटा सकते हैं, ना Google ड्राइव को और ना Google मैप्स को। और क्या ये कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि इन दोनों कंपनियों ने भारत के सबसे बड़े मोबाइल ऑपरेटर Jio में हिस्सेदारी पाने के लिए अरबों डॉलर खर्च किए हैं। अब वे एक Google Facebook फ़ोन भी जारी कर रहे हैं जो ब्रांडेड होगा और गरीबों के लिए विपणन किया जाएगा। और ये कंपनियां तो गरीबों को भी नहीं छोड़ सकती हैं ताकि वे उनका भी डेटा इस्तेमाल कर सकें। अगर Monopoly को डराना है तो फिर समान विशेषताओं वाले किसी अन्य उत्पाद को लाइए। इसके लिए किसी भी Google के ऐप ने कभी भी विंडोज़ फ़ोन में प्रवेश नहीं किया, Google सर्च भी नहीं। विंडोज़ फ़ोन के बाजार में मामूली हिस्सेदारी के बावजूद ऐसे भी छोटे डेवलपर्स थे जो एंड्रॉयड, iOS और विंडोज़ फ़ोन पर भी अपने ऐप बना रहे थे। फिर भी Google अपने अरबों के पैसों के साथ विंडोज़ फ़ोन का समर्थन नहीं कर पाया। फिर Microsoft में बेसब्री आ गई। उन्होंने Google के सार्वजनिक YouTube के API का उपयोग करके विंडोज़ फ़ोन के लिए YouTube का एक क्लोन बनाया और वो बहुत अच्छा था। फिर 24 घंटों के भीतर Google ने नीतियों के उल्लंघन का दावा करके उसे हटा दिया।
ये स्कूल के उन बच्चों की तरह है जहां एक बच्चे के पास एक नई टॉय कार होती है और अब एक और बच्चा अपनी नई टॉय कार बनाने की कोशिश कर रहा है। अब पहला बच्चा कक्षा में वापस जाता है और उस दूसरे बच्चे की टॉय कार को पानी में फेंक देता है। तो अब कक्षा में एकमात्र कार है, वो भी पहले बच्चे की, और इसे Monopoly का जादू कहते हैं। मैंने कभी भी किसी बड़ी कंपनी को इतना ईर्ष्यालु या डरा हुआ नहीं देखा। विंडोज फोन की विफलता अपरिहार्य थी। बेशक मैं इसका प्रशंसक हूं, लेकिन मैं इसके असंख्य दोषों से अच्छी तरह से वाकिफ भी हूं। हालांकि Google का व्यवहार मेरे लिए चौंकाने वाला था। बेशक अब मैं समझ गया हूं कि Google ये सभी के साथ करता है। वह खराब डिजाइन वाले आधे बने हुए मोबाइल ओएस से भी डर जाता है। यहाँ तक कि दुनिया भर के अरबों उपयोगकर्ताओं पर अपनी पकड़ खोने का छोटा सा भय भी उन्हें बहुत डरा देता है। मोनोपोलीज की वजह से ही अरबपति बन जाते हैं। इसके लिए हर जगह Monopoly है। उदाहरण के लिए कुछ साल पहले भारत में हम मोबाइल टेलीफोन सेवाओं के मामले में बहुत विकल्प थे। हमारे पास डोकोमो, स्पाइस, Airtel और वोडाफोन जैसी कंपनियां थी और आज हमारे पास सिर्फ Airtel, वोडाफोन और Jio है। और जहां वोडाफोन लगातार दिवालिया होने की बात कर रहा है। और मेरे लिए ये समझना मुश्किल है कि हम यहां तक कैसे पहुंचे।
My mind, my mind.